हेलो, आप सभी का मैं फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों फिर से एक नए सेशन के साथ आए हैं। मेरा पहला प्रश्न आप सभी के लिए भिवानी प्रश्न आएगा, भिवानी नहर की स्थापना, भिवानी नहर की स्थापना। पहला प्रश्न तो यहाँ से ये बनेगा, भिवानी नहर की स्थापना किसके द्वारा की गई है? तो आपको पता होना जरूरी है, ये अंग्रेजों के द्वारा भिवानी नहर की स्थापना की गई। दूसरा प्रश्न यहाँ से ये बन जाता है, भिवानी नहर के द्वारा किस जिले की सिंचाई की जाती है? भिवानी जिले की सिंचाई की जाती है। तीसरा प्रश्न यहाँ से ये बनेगा, भिवानी नहर की स्थापना अंग्रेजों के द्वारा कब की गई? तो ये भी आपको पता होना जरूरी है, अठारह सौ तिरानवे में इसकी स्थापना की गई है भिवानी नहर की। अगला प्रश्न है मेरा, एक अल्ताफ हुसैन हाली है, इसके बारे में सभी जानते हैं, अल्ताफ हुसैन हाली के बारे में सभी जानते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ से एक अच्छा प्रश्न बताऊंगा। वैसे तो अल्ताफ हुसैन हाली का संबंध पानीपत से है, इनका पानीपत में जन्म हुआ है। कई बार इसकी डेट ऑफ बर्थ पूछ ले पूछ लेता है, अठारह सौ सैंतीस में इसका जन्म हुआ, कब हुआ है? अठारह सौ सैंतीस में इसका जन्म हुआ। लेकिन यहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ, इसे एक उलेमा की उपाधि दी गई। किसकी? उलेमा की उपाधि दी गई है। और ये उपाधि किसके द्वारा दी गई? तो ध्यान रखना, अंग्रेजों के द्वारा इसे उलेमा की उपाधि दी गई है। और सन पूछ ले उन्नीस सौ चार में ये उपाधि दी गई है। कब दी गई है? उन्नीस सौ चार में उपाधि दी गई है। और इसे सम्मो उलेमा भी कहते हैं, कई बार ध्यान रखना, ऐसे भी आ सकता है, ये उपाधि से दी गई है अंग्रेजों के द्वारा। और इसी के नाम से हाली पुरस्कार दिया जाता है हरियाणा में, तो यहाँ से ये प्रश्न भी बन सकता है। अगला प्रश्न है मेरा, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, अंग्रेजों के द्वारा केसर ए हिंद की उपाधि, जी हाँ, अंग्रेजों के द्वारा केसर ए हिंद की उपाधि लाला मुरलीधर को कब दी गई? केसर ए हिंद की उपाधि, केसर ए हिंद की उपाधि लाला मुरलीधर को कब दी गई? यहाँ से प्रश्न बनेगा बिल्कुल, लाला मुरलीधर को कब दी गई? तो ये भी उपाधि उन्नीस सौ चार में दी गई। कब दी गई? उन्नीस सौ चार में दी गई है लाला मुरलीधर को केसर ए हिंद की उपाधि। किसके द्वारा दी गई? अंग्रेजों के द्वारा दी गई। एक दूसरी उपाधि दी गई है इसे राय बहादुर की उपाधि। कौन सी दी गई है? राय बहादुर की उपाधि, ये भी अंग्रेजों के द्वारा दी गई है। ध्यान रखना, ये भी किसके द्वारा दी गई है? अंग्रेजों के द्वारा दी गई है। और डेट आपसे यहाँ से पूछ ले, ये उपाधि कब दी गई है? उन्नीस सौ नौ में दी गई है। तो मतलब कि मैं कह सकता हूँ कि तीन उपाधियां दी गई हैं, उलेमा की, दूसरी है केसर ए हिंद की, तीसरी है राय बहादुर की। तो ये जो तीनों उपाधियां दी हैं अंग्रेजों ने दी हैं। सबसे पहले आपको ये पता होना जरूरी है और डेट मैंने आपके सामने लिख दी है। तो आप पहले तो स्क्रीनशॉट लें, फिर कुछ प्रश्न और देखेंगे। चलो एक प्रश्न और करा देता हूं मैं साथ के साथ। अगला प्रश्न है कायाकल्प समाचार पत्र, कौन सा है? कायाकल्प, समाचार पत्र, कायाकल्प समाचार पत्र हरियाणा में कहां से निकला? तो ये निकला है सफीदो जींद से। कहां से निकाला गया है? सफीदो जींद से। कौन सा समाचार पत्र है? कायाकल्प है, सफीदो से निकाला गया है। सफीदो आपका कहां पर है? जींद में है। तो ध्यान रखना, अच्छा प्रश्न है। और डेट पूछ ले, ये समाचार पत्र कब निकला है? 1943 में निकाला गया है। ठीक है भाई, अगला प्रश्न है मेरा, एक बहुत अच्छा प्रश्न मैं कह सकता हूं। पहले आप स्क्रीनशॉट लें, फिर कुछ प्रश्न और देखेंगे साथ के साथ। स्क्रीनशॉट लें पहले आप। नेक्स्ट प्रश्न है, एक लिथियम बैटरी प्लांट है, ध्यान रखना किसका? लिथियम, लिथियम बैटरी उद्योग भी हम कह सकते हैं। लिथियम बैटरी उद्योग हरियाणा में कहां पर स्थापित किया जाएगा? तो ये हरियाणा सरकार ने घोषणा की है और काफी समय से घोषणा कर रही है हरियाणा सरकार। तो ये जो किया जाएगा मेवात में स्थापित किया जाएगा। कहां पर स्थापित होगा? मेवात में स्थापित होगा। बहुत अच्छा प्रश्न मैं कह सकता हूं। साथ ही साथ इस उद्योग से स्थापित होने से जो मेवात के बेरोजगार लोग हैं, मेवात के जो बेरोजगार लोग हैं उन्हें काफ़ी हद तक रोजगार मिलेगा। ये कहने में मतलब ये जो घोषणा की है दुष्यंत चौटाला या मनोहर लाल खट्टर के द्वारा की गई है कि हम लिथियम बैटरी उद्योग स्थापित करेंगे और देश का सबसे बड़ा उद्योग होगा ये लिथियम बैटरी का। तो ये कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? मेवात में। दूसरा एक कंपनी है फ्लिपकार्ट, कौन सी है? फ्लिपकार्ट। तो हरियाणा सरकार ने उसकी भी घोषणा की है कि हम जो आपका नोएडा है उसकी तर्ज पर हरियाणा में भी जो फ्लिपकार्ट है उसे विकसित करेंगे और उससे भी काफ़ी लोगों को, मतलब कि हम कह सकते हैं काफ़ी हद तक जो लोगों को रोजगार मिलेगा। तो ये घोषणा भी हरियाणा सरकार के द्वारा की गई है। और जो आपका फ्लिपकार्ट जो उद्योग है वो आपका गुरुग्राम में स्थापित किया जाएगा हरियाणा सरकार के द्वारा। तो ये भी आपको पता होना जरूरी है। तो मतलब कि कह सकता हूं कि मैं यहां से दो करंट के प्रश्न भी आपके लिए मैं लेकर आया हूं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी प्रथम बार रोहतक कब आए? महात्मा गांधी प्रथम बार रोहतक कब आए? पहला प्रश्न मेरा यहां से ये बनेगा। दूसरा प्रश्न है, महात्मा गांधी अंबाला कब आए? रोहतक की मैंने बात की है, अंबाला की मैंने बात की है। ये दो प्रश्न मैं इसलिए लेकर आया हूं क्योंकि एक दयानंद सरस्वती हैं। कौन से हैं? दयानंद सरस्वती। इसका प्रश्न पूछा गया है एग्जाम में, ये सबसे पहले हरियाणा में कहां पर आए? तो इसका आंसर मैं आपको बता दूं, ये सबसे पहले अंबाला में आए हैं। कौन आए हैं? दयानंद सरस्वती। और डेट भी पूछी है तो ध्यान रखना 17 जुलाई 1878 में आए थे भाई। कब आए थे? 17 जुलाई 1878 में। और महात्मा गांधी की अगर मैं बात करूं, सबसे पहले ये जो रोहतक में आए हैं महात्मा गांधी, ये आए हैं आपके 17 फरवरी, 17 फरवरी 1921 में।
कब आए? 17 फरवरी 1921 में। और अंबाला को आए 8 मार्च 1921, 8 मार्च 1921। यानी कि यहाँ से तीन प्रश्न भी ऐसे बन सकते हैं क्योंकि hssc कुछ भी पूछ सकता है। और दोस्तों अगर आपको लगता है यहाँ पर हम अच्छे से तैयारी कर सकते हैं और आपको लगता है कि हमें हरियाणा Gk में फुल नंबर चाहिए तो आप हमारा पेड बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। जिस भाई को बैच ज्वाइन करना है, मैं इतना कह सकता हूं कि आपका एक भी नंबर नहीं कटेगा हरियाणा Gk का, करंट अफेयर का, हरियाणा की जो करंट अफेयर होती है, हरियाणा की जो जीके होती है, या फिर आप प्रैक्टिस सेट भी लगाना चाहते हैं हरियाणा Gk के, वो भी आपको मिल जाएंगे। 20 प्रैक्टिस सेट है, हर सेट में 25 प्रश्न है, फुल कंप्लीट हरियाणा Gk है, न्यू पैटर्न पर आधारित है, वीडियो क्लास है, टॉपिक वाइज आपकी क्लास हो रही है, पीडीएफ आपको फुल कंप्लीट मिलेगी, करंट अफेयर आपको कंप्लीट मिलेगी, 2020 की 21 की आपको पर मंथ के हिसाब से मिलती रहेगी। मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा हूं, अगर आपको लगता है यहां से अच्छी तैयारी हो सकती है तो आप इस नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, यहां से आप पेमेंट कर सकते हैं गूगल पे, फ़ोन पे या पेटीएम से। मात्र केवल आपको एक बार पे करना है और फिलहाल ऑफर है, ये सब कुछ आपको निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा। और मैं फिर भी कह रहा हूं आपसे आखिरी में, मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा हूं। अगर आपको लगता है कि हमें यहां से ज्वाइन करना है, सिलेक्शन लेना, तो ज़रूर ज्वाइन करें। और आपको लगता है हमारी हरियाणा Gk ठीक ठाक है तो आप हमारे प्रैक्टिस सेट भी ज्वाइन कर सकते हैं। इकतीस रुपये में आपको 20 हरियाणा Gk के प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे और हर सेट में 25 प्लस प्रश्न है हरियाणा Gk के, तो आप ये भी ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको लगता है हमें सब कुछ चाहिए तो आप निन्यानवे रुपये में ले सकते हैं। तो स्क्रीनशॉट लें आप सभी पहले, और ज़बरदस्ती किसी के साथ में नहीं है, आपकी मर्जी है ज्वाइन करें या ना करें, आगे आपका फर्ज है। आपको लगता है कि हमें रोजगार चाहिए तो आप ज्वाइन कर लें, वरना कोई ज़रूरत नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, जैनेन्द्र जैन गुरुकुल की स्थापना कहाँ पर की गई है? इंपॉर्टेंट है भाई, जैनेन्द्र जैन गुरुकुल, इसकी स्थापना कहाँ पर की गई है? तो इसका जो सही आंसर रहेगा, पहले तो आपको ये पता होना जरूरी है इसकी स्थापना कब हुई है, 21 फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस उनतीस है, उन्नीस सौ उनतीस में इसकी स्थापना हुई है। और ये स्थापना हुई है पंचकुला में। कहाँ पर हुई है? पंचकुला में। और पहला गुरुकुल पूछ ले, गुरुकुल, ठीक है, गुरुकुल कब स्थापित किया गया? तो ध्यान रखना ये 16 मई 1915 की बात है। ये झज्जर में स्थापित किया गया। कहाँ पर स्थापित किया गया? झज्जर में स्थापित किया गया। एक सेकंड का समय दें आप सभी मुझे, ठीक है भाई। ये झज्जर में स्थापित किया गया है, कौन सा गुरुकुल के नाम से, और ये जैन के नाम से ये आपका पंचकुला में है। तो दो प्रश्न ये थे आपके सामने, कुछ प्रश्न और देखते हैं, मैं मार्कर चेंज कर लेता हूं एक बार। अगला प्रश्न है मेरा आप सभी के लिए, महेंद्रगढ़ की स्थापना इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कौन सा है? महेंद्रगढ़ की स्थापना, बहुत अच्छा प्रश्न है। महेंद्रगढ़ की स्थापना, पहले तो प्रश्न आएगा महेंद्रगढ़ की स्थापना किसने की, तो एक राजा थे महेंद्रगढ़ के, कौन से राजा है? नरेंद्र के द्वारा, ठीक है। इसकी स्थापना, महेंद्रगढ़ की स्थापना नरेंद्र राजा के द्वारा की गई है। और पूछ ले किसके नाम पर की गई है, तो इनके पुत्र हैं महेंद्र, ठीक है, इनके पुत्र हैं महेंद्र सिंह, उसके नाम पर की गई है। और कब इसकी स्थापना की गई थी? 1861 में। तो यहाँ से तीन प्रश्न बन जाएंगे, ध्यान रखना। महेंद्रगढ़ की स्थापना नरेंद्र ने की है और किसके नाम पर की है? अपने पुत्र के नाम पर की है, महेंद्र सिंह के नाम पर। और कब की है? 1861 में की है। तो ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न देखते हैं, अंबाला के उपायुक्त के बंगले पर बम कब रखा गया? ठीक है, अंबाला के एक उपायुक्त थे, ठीक है, कहाँ के? अंबाला के, और बम रख दिया गया था, ठीक है। इस अंबाला में जो एक प्रकार से मैं ये भी कह सकता हूँ, अंबाला में एक बम बनाने का कार्य करते थे वैद्य लेखराम और यशपाल, ठीक है, वो बम बनाते थे अंबाला में, उनका संबंध अंबाला से है। और जो अंबाला के उपायुक्त थे उनके बंगले पर बम रख दिया गया, वो कब रखा गया? तो ध्यान रखना 29 दिसंबर, कब रखा गया? 29 दिसंबर 1909। कब रखा गया? 29 दिसंबर 1909। ध्यान रखना, आप सीधा प्रश्न पूछ लें बम कौन बनाता था, तो ध्यान रखना वैद्य लेखराम और यशपाल के द्वारा बम बनाए जाते थे। इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं कह सकता हूं। एक लॉर्ड इरविन थे, उसकी ट्रेन के नीचे भी बम रख दिया था। किसने रखा था बम? वैद्य लेखराम ने रखा था लॉर्ड इरविन की ट्रेन के नीचे, ध्यान रखना। और पूछ ले कब रखा गया, वो दिसंबर, ध्यान रखना दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस। तो इसका भी आंसर यही रहेगा। तो स्क्रीनशॉट लें या फिर कुछ इंतजार करें, एक दो प्रश्न और करा देता हूं मैं साथ के साथ। अगला प्रश्न है, कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड की स्थापना कब हुई? कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड की स्थापना, कुरुक्षेत्र विकास बोर्ड की स्थापना कब हुई? 1 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, 1 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुई है, ठीक है। अगला प्रश्न है बाल विवाह, जी हाँ, बाल विवाह मुक्त पंचायत कौन सी है हरियाणा की? बाल विवाह मुक्त पंचायत, बाल विवाह मुक्त पंचायत हरियाणा की कौन सी है? तो ध्यान रखना गांधीनगर एक पंचायत है, गांधीनगर पंचायत का नाम है। और सीधा आपसे पूछ ले ये पंचायत कहाँ पर है, तो हिसार में आपकी पंचायत है। कहाँ पर है? हिसार में है भाई पंचायत। अगला प्रश्न है मेरा आप सभी के लिए, असहयोग आंदोलन का विरोध करने वाला एकमात्र व्यक्ति कौन था हरियाणा का जिसने असहयोग आंदोलन का विरोध किया? किसका? असहयोग, असहयोग आंदोलन का विरोध किया हरियाणा में एकमात्र व्यक्ति है सर छोटू राम। कौन थे? सर छोटू राम थे, ध्यान रखना। और कब किया? 1920 में इसका विरोध किया। तो स्क्रीनशॉट ले पहले आप सभी और बाकी के प्रश्न और देखते हैं साथ के साथ। स्क्रीनशॉट ले भाई, बहुत सारे प्रश्न है इस वीडियो में।
और उम्मीद करूंगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जो नए साथी हैं डेली आपके लिए कुछ ना कुछ लेकर आएंगे हम डेली। और आप बार बार मैसेज करते हैं कि सर हरियाणा Gk कराएं, काफ़ी टाइम हो गया, तो भाई डेली अब आपको क्लास मिलेगी। और आपको क्लास अच्छी लगती है तो पुराने साथी इस वीडियो को शेयर कर देना, नए साथी भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। अगला प्रश्न, लहसुन के अवशेष, वैसे लहसुन बोलते हैं देहाती भाषा में, और वैसे लहसुन के अवशेष हरियाणा में कहाँ से मिले हैं? बहुत अच्छा प्रश्न है। लहसुन के अवशेष कहाँ से मिले? एक बालू का टीला है। कौन सा है? बालू का टीला है। पहले तो आपको ये पता होना जरूरी है। दूसरा प्रश्न बनेगा, ये बालू का टीला है कहाँ पर? ये आपका कैथल में है। तो यहाँ से लहसुन के अवशेष मिले हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न है, फियांस की चूड़ियाँ कहाँ से मिली हैं? फियांस किसकी चूड़ियाँ? फियांस की चूड़ियाँ हरियाणा में कहाँ से मिली हैं प्राचीन समय की? फियांस की चूड़ियाँ हरियाणा में कहाँ से मिली हैं प्राचीन समय की? तो ये मिली आपकी तिगड़ाना। कहाँ से मिली है? तिगड़ाना। और तिगड़ाना आपका कहाँ पर है? भिवानी में है। तिगड़ाना आपका कहाँ पर है? भिवानी में है। और एक प्रश्न मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ इस वीडियो में, दक्षखेड़ा हरियाणा के किस जिले में? आप मैसेज करके इसका आंसर देना, दक्षखेड़ा कहाँ पर है। दूसरा देखो, लाख की चूड़ियाँ कितनी बार मैंने आपको बताया, ये महेंद्रगढ़ से मिलती हैं, यानी कि उद्योग प्रसिद्ध है। कांच की चूड़ी उद्योग आपका रोहतक का प्रसिद्ध है, ठीक है। विचित्र आकार की चूड़ियाँ पूछ लेता है कई बार, तो विचित्र आकार की आपकी फतेहाबाद है। तो सारे बता रहा हूँ भाई यहीं के साथ के साथ फतेहाबाद है। और एक आता है प्रश्न, विचित्र आकार की प्राचीन समय की मिट्टी की चूड़ियाँ कहाँ से मिली हैं? वो आपकी हिसार से मिली हैं, ध्यान रखना कहाँ से मिली हैं? हिसार से मिली हैं। तो अब आपके यहाँ से प्रश्न गलत नहीं होने चाहिए और सीधा पूछ ले आसमानी रंग, ठीक है, यानी हरे रंग की या लाल रंग की, ऐसे कुछ शब्द आ जाएं इनसे अलग, तो भगवानपुर कुरुक्षेत्र से मिली है। कहाँ से मिली है? भगवानपुर कुरुक्षेत्र से मिली है। बहुत सारी चूड़ियाँ हैं जो अलग रंग की हैं, तो ये प्रश्न भी आपको पता होना जरूरी है। तो ये प्रश्न भी यहाँ से बन सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ईवीएम का पहली बार प्रयोग किसने किया? किसका? ईवीएम। ईवीएम का पहली बार प्रयोग किसने किया? हरियाणा ने किया है, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन हम कह सकते हैं, इसका प्रयोग हरियाणा ने किया है। और पूर्ण रूप से अगर पूछ लें, सबसे पहले जो विधानसभा जो वगैरह में जो इलेक्शन हुए पूर्ण रूप से, तो गोवा ने इसका प्रयोग किया था। किसने? गोवा ने। वैसे पारुल केरल ने भी इसका प्रयोग किया था, लेकिन हरियाणा ने सबसे पहले। तो और 2004 में जो लोकसभा के इलेक्शन हुए थे उसमें पूर्ण रूप से सभी जगह ईवीएम का प्रयोग किया गया, तो ये भी आपको पता होना जरूरी है, ठीक है भाई। अगला प्रश्न, भिरडाना की खुदाई कब की गई? किसकी? भिरडाना, भिरडाना की खुदाई कब की गई? तो इसका जो सही आंसर है दो हज़ार तीन चार, दो हज़ार तीन चार में भिरडाना की खुदाई की गई। किसके द्वारा? एम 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 राव के द्वारा। ध्यान रखना, एम एम राव के द्वारा। और दोस्तों आज की वीडियो में केवल इतने ही प्रश्न है, ज़्यादा प्रश्न नहीं थे, लेकिन अच्छे प्रश्न थे। और अगर आपको किसी प्रश्न पर डाउट है, कई बार ऐसा हो जाता है कि लिखते कुछ हैं, बोल कुछ और देते हैं, कई बार गलती हो जाती है। अगर बाई चांस मेरे से अगर कोई ऐसा प्रश्न गलत हुआ तो उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। आप कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं अपना आंसर, उत्तर छोड़ सकते हैं। अगर बाई चांस अगर मेरे से कोई दिक्कत हुई है तो उसे हम सुधारने की कोशिश करेंगे। वैसे एरर फ्री अपनी तरफ से ये वीडियो। अगर आपको कोई वीडियो अच्छी लगती है, जो नए साथी हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और जो पुराने साथी हैं या फिर जिन्होंने इस चैनल को अभी सब्सक्राइब किया है वो इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। डेली आपके लिए कुछ ना कुछ लेकर आएंगे। तो आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।